नेट और नीट परीक्षा में घोटाले के बाद अब देश की सबसे कठिन और दुनिया की टॉप फाइव हार्डेस्ट एग्जाम में शामिल UPSC परीक्षा पर लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं और आए दिन इस पर नए खुलासे हो रहे हैं। और इसकी शुरुआत तब हुई जब महाराष्ट्र की ट्रेनी ias pooja khedkar पर शक की सुइयां घूमी। आइए जानते हैं कैसे एक ट्रेनी ias pooja khedkar की वजह से UPSC के पूरे सिस्टम पर सवाल खड़े हो गए हैं, जिसके बाद कई सिलेक्टेड कैंडिडेट्स पर भी शक गहरा गया है। तो चलिए इस वीडियो में इस मामले को पूरी तरह से समझने की कोशिश करते हैं। ट्रेनी ias pooja khedkar MBBS की डिग्री हासिल करने के बाद साल 2021 में UPSC exam में 843 रैंक हासिल कर ias के लिए क्वालिफाई करती हैं, जिसके बाद अपनी ट्रेनिंग पूरी करते ही उन्हें महाराष्ट्र कैडर मिलता है, जहां 3 जून 2024 को पुणे में ट्रेनी ias के रूप में उन्हें एसडीएम के पद पर तैनात कर दिया जाता है। लेकिन अपनी पहली पोस्टिंग में ही वो अपनी हरकतों और मांगों की वजह से विवादों में आ जाती हैं, जहां से इस पूरे मामले की शुरुआत होती है। अपनी पहली पोस्टिंग में पूजा पुणे के डीएम सुहास देवसे से कई तरह की वीआईपी सुविधाओं की मांग करती है, जिसमें वीआईपी नंबर प्लेट वाली एक ऑफिशियल कार, सरकारी क्वार्टर और पर्याप्त स्टाफ के साथ एक अलग पर्सनल कैबिन शामिल होता है। लेकिन नियमों के हिसाब से किसी ट्रेनी ias को इस तरह की सुविधाएं नहीं दी जा सकती। डीएम के मना करने के बाद पूजा ने इस दौरान लाल और नीली बत्ती और वीआईपी नंबर वाली अपनी प्राइवेट ऑडी कार का इस्तेमाल किया। उनकी प्राइवेट कार पर महाराष्ट्र सरकार का बोर्ड भी लगा हुआ था। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हुआ, जिसके बाद पुणे के डीएम सुहास देवसे ने सामान्य प्रशासन विभाग जीएडी को लेटर लिखकर pooja khedkar की शिकायत कर दी, जिसमें डीएम ने पूजा की हरकतों के साथ साथ ये भी बताया कि कैसे पूजा के पिता उनकी बेटी को वीआईपी सुविधा देने के लिए कार्यालय पर दबाव बना रहे थे, जिसके बाद पूजा का ट्रांसफर वासिम में कर दिया जाता है। ट्रांसफर के बाद पूजा के ias सिलेक्शन पर कई तरह के सवाल खड़े होते हैं। सबसे पहला उनके ओबीसी सर्टिफिकेट को लेकर विवाद खड़ा होता है। पूजा ने UPSC परीक्षा के दौरान खुद को ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर से होने का दावा किया था। UPSC के नियमों के मुताबिक किसी परिवार की आय अगर 8 लाख से कम होती है तभी उसे नॉन क्रीमी लेयर की श्रेणी में रखा जाता है। लेकिन पूजा के पिता महाराष्ट्र के रिटायर ias अधिकारी हैं और इस वक्त राजनीति में काफी एक्टिव हैं। इस बार लोकसभा चुनाव के दौरान उन्होंने चुनाव भी लड़ा था, जहां उन्होंने हलफनामे में 40 करोड़ की संपत्ति की घोषणा की थी। pooja khedkar ने कथित तौर पर सिविल सेवा परीक्षा पास करने के लिए फर्जी ओबीसी प्रमाण पत्र के अलावा फर्जी विकलांगता सर्टिफिकेट भी जमा किया था। UPSC के नियम के मुताबिक अपनी विकलांगता को प्रूव करने के लिए कैंडिडेट को दिल्ली एम्स में रिपोर्ट करना जरूरी होता है। पूजा को अप्रैल 2022 को दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में रिपोर्ट करने के लिए कहा गया था, लेकिन कोविड 19 का बहाना बनाकर वो वहां नहीं आई। पूजा पर आरोप है कि उन्होंने ias के लिए सिलेक्ट होने के बावजूद भी अभी तक अपनी विकलांगता की जांच नहीं कराई है। इसीलिए इस मामले में अब पूरा सिस्टम सवालों के घेरे में है कि बिना जांच के उनका सिलेक्शन कैसे हो गया। ट्रेनी ias पूजा के विवाद के बाद 2011 में ias बने Abhishek Singh के सिलेक्शन पर भी अब सवाल खड़े होने लगे हैं। Abhishek Singh यूपी कैडर के ias अधिकारी हैं, जो साल 2022 में गुजरात विधानसभा चुनाव के समय सुर्खियों में आए थे। ये अपने काम को लेकर नहीं बल्कि अपने फोटोज को लेकर चर्चा में आए थे। चुनाव आयोग ने इन्हें गुजरात चुनाव में ऑब्जर्वर बनाया था, जहां इन्होंने हीरो स्टाइल में फोटो खिंचवाई थी, जिसके बाद चुनाव आयोग ने इन्हें पद से हटा दिया था। लेकिन साल दो में अपने फिल्मी करियर के लिए इन्होंने ias पद से इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद उनको कई फिल्मी गानों में काम करता भी देखा गया था। लोगों ने सोशल मीडिया में अभिषेक पर फर्जी सर्टिफिकेट लगाकर विकलांग कोटे से UPSC में सिलेक्शन पाने का आरोप लगाया है। उन्होंने UPSC की परीक्षा विकलांग कैटेगरी से पास की थी। उन्होंने खुद को लोकोमोटिव डिसऑर्डर यानी खुद को चलने फिरने में अक्षम बताया था। हाल ही में सोशल मीडिया पर Abhishek Singh के जिम वर्कआउट और डांस के वीडियोस वायरल हो रहे थे। इसके बाद से विकलांग कैटेगरी के तहत उनके सिलेक्शन पर सवाल उठने लगे हैं। सोशल मीडिया पर एक यूजर ने सवाल उठाते हुए कहा कि कैसे कोई विकलांगता से परेशान व्यक्ति पूरी तरह से विकलांग कोटे से ias बनने के बाद भी जिम में वर्कआउट कर सकता है। थोड़ा ज्ञान साझा कर दो, डॉक्टर भी अध्ययन करके दूसरे मरीजों की मदद करेंगे। इसके साथ ही कुछ लोग अभिषेक के सिलेक्शन के पीछे उनके पिता का हाथ बता रहे हैं, जिसके बाद से UPSC सिलेक्शन में मिलने वाले रिजर्वेशन को लेकर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। क्या UPSC के पूरे सिस्टम के लिए सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन कराना इतना मुश्किल हो गया है कि वो असली और फर्जी सर्टिफिकेट में भी अंतर नहीं कर पा रहे हैं? दोस्तों, ये तो केवल दो केस हैं जो अभी सुर्खियों में हैं। इसके अलावा न जाने कितने ही और कैंडिडेट होंगे जिन्होंने जुगाड़ से सिलेक्शन पाया होगा। UPSC और सरकार को रिजर्वेशन के वेरिफिकेशन के लिए कोई ठोस कदम उठाना होगा, जिससे लोगों के बीच परीक्षा को लेकर भरोसा बना रहे और काबिल छात्रों को नौकरी मिल सके। आपको इस मामले को लेकर क्या लगता है, हमें कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही इस तरह के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।